Welcome to Saifi's family. आज मैं आपके साथ लाल मिर्च का बहुत ही टेस्टी और चटपटा अचार बनाने की recipe शेयर करूंगी। ये अचार इतना ज़्यादा टेस्टी और चटपटा बनता है कि आप इसको आराम से साल भर तक रख सकते हैं। आप इसको अपने बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख कर दे सकते हैं। दाल हो या कोई भी सब्ज़ी हो, ये अचार सभी के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अभी सर्दियां हैं तो सर्दियों के मौसम में ईज़िली आपको भी मिल जाएंगी मार्केट में, तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इस टेस्टी से अचार की recipe को शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 400 ग्राम के करीब लाल मिर्च ली है और ये इस तरह की होती हैं लाल मिर्चें, सुर्ख होती हैं, बिल्कुल एकदम लाल रंग पर होती हैं ये। इनके जो डंठल है वो मैंने हटा दिए हैं और इनको मैंने 2 से 3 घंटे पहले अच्छे से धोकर साफ़ कपड़े से पोंछ लिया था और इनको मैंने थोड़ी सी देर के लिए धूप में रख दिया था ताकि इनका जितना भी मॉइस्चर होता है वो चला जाए। अभी सर्दियां हैं, ये मिर्चें जो होती हैं सिर्फ सर्दियों के मौसम में ही मिलती हैं, तो अभी आपको मिल जाएंगी। तो आप एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इस, इन, इनके बीच में मैंने इस तरीके से चीरा लगा दिया है और इनके जो बीज हैं आप चाहें तो उसको निकाल भी सकते हैं या एज it is रख, रख सकते हैं। बीजों से थोड़ा सा चटपटापन इनके अंदर आ जाता है, तो टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो निकाल दें या फिर आप एज it is रख लें इनको। तो मैंने इसके, इनके जो बीज हैं इसके वो मैंने नहीं निकाले हैं। तो एक बार इसको साइड में रखते हैं और चलते हैं जो हमने मसाले इसके लिए लिए हैं उनकी तरफ। तो मैंने यहाँ कुछ मसाले लिए हैं जिसमें मैंने 2 टेबल स्पून के करीब मैंने यहाँ ज़ीरा लिया है, 3.5 टेबल स्पून सौंफ। सौंफ थोड़ी सी आप ज़्यादा लें क्योंकि सौंफ की जो खुशबू आती आती है अचार के अंदर वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। मेथी दाना मैंने लिया है हाफ़ टेबल स्पून, कलौंजी 1 टीस्पून, अमचूर पाउडर यानी ड्राई ड्राई मैंगो पाउडर लिया है मैंने यहाँ 2.5 टेबल स्पून, हल्दी पाउडर 1.5 टेबल स्पून, हींग हाफ़ टी स्पून, राई 4.5 टेबल स्पून। यहाँ मैंने दोनों तरह के नमक ली हैं, यानी काला नमक भी लिया है मैंने यहाँ और ब्लैक हाँ, जो वाइट सॉल्ट होता है वो भी लिया है मैंने। वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। और वैसे भी अचार के अंदर जो नमक होता है वो थोड़ा सा तेज़ ही अच्छा लगता है। कलौंजी मैंने यहाँ ली है 1 टीस्पून, 1 टेबल स्पून मैंने यहाँ लाल मिर्च का पाउडर लिया है और इससे थोड़ा सा क्या इसमें चटपटापन भी आ जाता है। 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर और 1/4 कप के करीब मैंने यहाँ विनेगर लिया है। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप 2 से 3 नींबू का जो रस है वो भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब यहाँ मैंने एक पैन लिया है और पैन को गैस पर रख दिया है और अब इसमें मैंने डाल दिया है ज़ीरा।
सौंफ और मेथी दाना। इन तीनों चीज़ों को हमें दो से तीन मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेना है ताकि इसमें जितना भी एक मॉइस्चर होता है वो चला जाए। या अगर आप ये स्टेप नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको धूप में भी रख सकते हैं एक दिन के लिए, तो उससे भी ये थोड़े से करारे हो जाते हैं। बेसिकली हमें इस, इनको थोड़ा सा करारा करना है ताकि ये इजीली इनका एक पाउडर बन सके। तो दो से तीन मिनट तक आपको इसको लगातार चलाते हुए पकाना, रोस्ट कर लेना है। और गैस की जो फ्लेम है वो लो टू मीडियम ही रहेगी, वरना ये जो हमारे मसाले हैं वो जल सकते हैं। तो इनको दो से तीन मिनट के लिए मैंने इनको रोस्ट कर लिया है। गैस की जो फ्लेम है अब मैंने ऑफ़ कर दी है। अब इनको एक प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेना है और उसके बाद हमें इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है। तो यहाँ जो मसाले हैं वो अच्छे तरीके से रोस्ट हो गए हैं। अब इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। तो मसाले जो हैं वो ठंडे हो गए हैं। अब इनका हमें एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है। तो मैंने यहाँ इनका एक फ़ाइन पाउडर बना लिया है। अब जितने भी मसाले थे वो सब यहाँ मैं ऐड कर दूँगी। अमचूर पाउडर, हल्दी, हींग और लाल मिर्च पाउडर, <clears throat> धनिया पाउडर और कलौंजी जो है वो हमें पीसनी नहीं है, क्योंकि अगर हम कलौंजी को पीस कर डालते हैं तो उससे जो अचार का टेस्ट है वो कड़वा, थोड़े से कड़वेपन पर आ जाता है। तो कलौंजी हमें एज इट इज़ डालनी है। अब इन सभी चीज़ों को हमें बहुत अच्छी तरीके से मिला लेना है ताकि सारे मसाले आपस में मिल जाएं। नमक आप अपने टेस्ट का अकॉर्डिंग रखें, वैसे तो नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही चलता है अचार के अंदर। अब यहाँ मैंने जो विनेगर लिया था वो भी मैंने यहाँ डाल दिया है। अब इन सभी चीज़ों को मिलाकर हमें एक पेस्ट फॉर्म में बना लेना है। तो यहाँ मैंने सभी चीज़ें मिला ली थी। अब हमें मिर्च लेनी है और ये जो हमने मसाला बनाया है इसको इस तरीके से मिर्च के अंदर भर देना है अच्छे से प्रेस करते हुए, ताकि मसाला जो है वो मिर्च के अंदर अच्छे तरीके से भर जाए। तो इस तरीके से हमें सारा मसाला जो है मिर्चों के अंदर भर लेना है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये अचार, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैंने यहाँ इस तरीके से भर लिया है इसके अंदर मसाला और बाकी की जो मिर्चें हैं उसमें भी मैं मसाले को भर लूँगी। तो मैंने यहाँ सारी मिर्चें तैयार कर ली हैं, मसाला भर दिया है अच्छे से। अगर जो मसाला बचता है तो आप ऊपर से भी उसको डाल सकते हैं। अब यहाँ मैंने डेढ़ कप के करीब ऑयल लिया था और ये सरसों का ऑयल है। मैंने इसको बहुत अच्छी तरीके से गर्म कर कर ठंडा कर लिया है। तो इसको अच्छे से अच्छे तरीके से इसको ठंडा कर लेना है हमें सरसों के तेल को। और जो ऑयल है वो आप सरसों का ही लें। अब यहाँ मैंने इस तरह का एक जार लिया है। आपके पास अगर ट्रांसपेरेंट जार है आप उसमें भी इसको रख डाल सकते हैं। बस ध्यान रहे कि प्लास्टिक का डब्बा आपको नहीं लेना है। तो मैंने ये जो मिर्चें थी वो यहाँ इसमें डाल दी है जार के अंदर। अब जो तो तेल हमने गरम करके ठंडा कर, करने के लिए रखा था वो इसके अंदर अच्छे तरीके से डाल देंगे ताकि ये जो ऑयल है, हमारा तेल है, वो सब एक एक मिर्च पर अच्छी तरीके से लग जाए। तो मैंने सारा जो ऑयल था वो इसमें डाल दिया है। अब हमें इसको दो से तीन दिन के लिए धूप में रख कर छोड़ देना है इसको ढककर, ताकि जो मिर्चें हैं वो आराम अच्छे से गल मतलब सॉफ्ट हो जाएं, गल जाएं। तो दो से तीन दिन के लिए मैं इसको धूप के अंदर रख दूँगी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था ये अचार, मेरे घर में सभी को पसंद आया था। लेकिन मैंने इस दोबारा जब ये अचार बनाया, क्योंकि पहली बार मैंने जब बनाया था तो विनेगर से बनाया था, तो वो टेस्ट मुझे इतना अच्छा लगा नहीं। तो मैंने जो दोबारा अचार बनाया था उसमें मैंने नींबू का रस यूज़ किया था, तो उससे जो इसका जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा अच्छा लगा था। तो आप नींबू के रस के साथ इसको ट्राई करें। तो दो से तीन दिन हो गए थे इस अचार को धूप में, और ये अचार जो था वो बहुत अच्छे तरीके से गल गया था। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था अचार। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे comment में बताइएगा आपको मेरी recipe कैसी लगी।